Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी वर्कशीट नंबर 14 करने वाले हैं, जो आपकी Class 7 की हिंदी की वर्कशीट है। तो सभी बच्चे अपने अपने अपनी हिंदी की नोटबुक निकालेंगे, जिससे आप लोग हैंड टू हैंड वर्कशीट को कंप्लीट कर सकें। देखिए आपका इसमें विषय दिया गया है हिंदी। सभी बच्चे अपना विषय लिखेंगे नोटबुक निकाल कर, ठीक है। क्लास आप लिखेंगे बच्चों अपनी 7th। वर्कशीट का नंबर कितना है बच्चों आपका 14। जो पुराने बच्चे हैं वो जानते हैं मेरा वर्कशीट कराने का तरीका थोड़ा अलग है, और मैंने आप लोगों को गेम के बारे में भी बताया हुआ है कि मैंने व्लॉग चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आप लोग उस पर उस पर ही व्लॉग चैनल की वीडियो अपलोड होगी, जिसमें आप लोगों को गिफ्ट की अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा मैं, ठीक है। तो उसमें से ही बच्चे अगर पार्टिसिपेट करेंगे तो आप लोग सेलेक्ट हो सकते हो और आपके घर पर भी गिफ्ट आ सकता है, ठीक है बच्चों। आप पूरी डिटेल जानने के लिए, कुछ बच्चे आधी आधी डिटेल जानकर कमेंट करते हैं सर ये तो फेक है, ये ऐसे, ठीक है। आप लोग पूरी डिटेल जानिए, ठीक है। पूरी वीडियो को देखिए, आप डेफिनेटली डिटेल को जानेंगे और आपको डेफिनेटली पता लगेगा कि एकदम रियल है और इसमें लाइव आपको प्रूफ भी देखने को मिलेगा, ठीक है। 7 September की बच्चों ये आपकी वर्कशीट है। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे, तो सभी बच्चे थोड़ी देर के लिए अपनी नोटबुक रख दीजिए, जिससे हम लोग इसे पढ़ सकें, ठीक है। दिया गया कठपुतली। अब देखो आप लोगों ने कठपुतली देखा होगा, कोई मतलब कोई भी कठपुतली होती है तो उसे क्या ये अपने हाथों से चला रहा है, ठीक है। तो अपने हाथों से चलाते हैं तो उसके हाथ पैर चलते हैं, ठीक है बच्चों। गुस्से से उबली, ठीक है, बोली ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँव पर छोड़ दो। तो देखो उसने क्या कहा, कहना चाहा इस पंक्ति के थ्रू, ठीक है। अब देखो इसमें आपको पूरा डिटेल में बताया गया है प्रसंग। प्यारे बच्चों, यह कविता श्री भगवती प्रसाद मिश्र जी द्वारा रचित है। इसमें उन्होंने एक कठपुतली की मनोदशा का चित्रण किया है। वे कहते हैं कि कठपुतली बंधे होने के कारण दुखी है। भावार्थ क्या है? कठपुतली गुस्से में कहती है कि मुझे इन धागों में क्यों बांध रखा है, इन्हें तोड़ दो और मुझे स्वतंत्र होकर जीने दो। मैं बंधन मुक्त होकर अपने पैरों पर चलना चाहती हूँ। अब नीचे दिए गए प्रश्नों को आपको करना है, ठीक है। तो इसमें देखो कठपुतली क्या चाहती है कि उसको जो बांध रखा है धागे से, वो चाहती है धागे में क्यों बांध रखा है, एक तो उसका ये क्वेश्चन है। और वो चाहती है उन्हें तोड़ दो, मुझे स्वतंत्र होकर जीने दो। जो उसके पैर हैं, हाथ है, वो अपने कंट्रोल में रखना चाहती है, खुद चलना चाहती है, बंधन मुक्त होकर फ्री होकर जीना चाहती है। तो एक कठपुतली की ये कहानी बताई गई है। इसी के बेसिस पे आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। अब देखिए सभी बच्चे अपने अपने नोटबुक लेंगे, ठीक है। हम लोग इसके मैं आपको हैंड टू हैंड इसके सॉल्यूशन लिखवाऊंगा, ठीक है। उत्तर नंबर 1 करेंगे हम। इसमें दिया गया है कठपुतली गुस्से में क्यों थी, क्यों थी बच्चों, स्टार्टिंग में दिया है क्योंकि उसे बंधन बंधन में बांध, उसे एक बंधन में बांध रखा है। अर्थात इसका मतलब क्या है? अर्थात धागे से बांध रखा, ठीक है, अर्थात धागे से बंधन में बांधा हुआ है। किससे? धागे से बांधा हुआ है, हुआ है। ठीक है बच्चों, तो ये फर्स्ट का आंसर है। अब चलते हैं सेकंड पे। इसमें दिया गया है कठपुतली क्या चाहती है। बच्चों वो क्या चाहती है? वो स्वतंत्र होकर जीना चाहती है। तो हम लिखेंगे वह स्वतंत्र और बंधन मुक्त जीवन जीना चाहती है। ठीक है, वो स्वतंत्र होकर और बंधन मुक्त जीवन जीना चाहती है। तो दो हमने कंप्लीट किए, अब चलते हैं थर्ड पे। कठपुतली ऐसा क्यों चाहती थी? ठीक है, वो ऐसा क्यों चाहती थी हमें बताना है। क्योंकि वह अपने पैरों पर चलना चाहती थी। ठीक है, उसने कहा था ना कि मुझे इस बंधन से मुक्त कर दो और मुझे मेरे पैरों पर छोड़ दो। ठीक है, तो वो अपने पैरों पर चलना चाहती थी। ठीक है बच्चों, अब आपका लास्ट दिया गया प्रश्न नंबर फोर, कठपुतली बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। ठीक है, आपको इसमें बताना है बच्चों। देखो कठपुतली के लिए आप लोग सब बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। ठीक है, हम उसमें से कुछ लिख देंगे। देखिए सबसे पहले क्या आपको कागज़ चाहिए, तो कागज़ से ही आप उसकी कठपुतली बनाओगे, मेन चीज़ जो होती है। ठीक है, कपड़ा भी लपेटने को चाहिए, ठीक है, उसके ऊपर कपड़ा भी पहनाना होता है। ठीक है, अब देखो सुई धागा चाहिए ताकि आप उसमें बांध सकें, सुई धागा।
ठीक है बच्चों, ये मैं फिर से लिख देता हूँ, सुई धागा, ठीक है, आपको गोंद चाहिए, ठीक है, आदि, ठीक है, और भी चीज़ हो सकती है पर हमने इनफ लिख दी जितना मतलब एक नॉर्मल कठपुतली बन सकती है। इस्तेमाल नॉर्मल का उपयोग आएगा बच्चों, आदि की, ठीक है, यहाँ पे लिखोगे आदि की आवश्यकता होती है कठपुतली बनाने के लिए, बनाने के लिए। तो होपफुली आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, आपके चार के चार क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करा दिए गए। अब मैं आपको गेम के बारे में बता देता हूँ बच्चों। देखिए ये क्या है, मैंने व्लॉग से रिलेटेड आपको चैनल दिया है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, ठीक है, आप लोग वहां से उस चैनल पे क्लिक करके उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए बच्चों, ठीक है, जिससे कि इस संडे को जैसे ही वीडियो डले उस वीडियो में क्या होगा, मैं अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा गिफ्ट की, ठीक है, मैं गिफ्ट की अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा और उसके फीचर बताऊंगा कि कौन सा गिफ्ट आपको मिलने वाला है, उसके क्या क्या फीचर है, ठीक है। मान लो उस पर बहुत सारे बच्चे कमेंट करेंगे, ठीक है, काफ़ी बच्चे मेरी वर्कशीट देख, काफ़ी बच्चे करेंगे, लेकिन सेलेक्ट बच्चे वही होगा जो डेली मेरे चैनल से वर्कशीट करता होगा, ठीक है, दस फ्रेंड के साथ शेयर करता होगा, ठीक है, और वीडियो को पूरी देखता होगा, ठीक है बच्चों, डेली वर्कशीट करता होगा, दस फ्रेंड के साथ शेयर करता होगा, वीडियो को पूरी देखता होगा, उसका नाम सेलेक्ट हो जाएगा। उसके घर पे मैं बच्चों खुद लेकर आऊँगा गिफ्ट और उसके साथ सेल्फी लेके डालूंगा नेक्स्ट वीडियो में, जिससे कि सब ये लाइव रहे। देखो मैंने लाइव आपको गिफ्ट दिखाया, उसकी अनबॉक्सिंग करी, उसके फीचर बताया, ठीक है। फिर अगली वीडियो में मैंने क्या बताया कि ये गिफ्ट इस बच्चे के पास गया है, ये रहा इस बच्चे का फोटो, ये रहा उसका नाम, ठीक है, जिससे कि ये लाइव रहे, आप लोग भी उससे बच्चे से पूछ सको कि हाँ उसके पास गिफ्ट आया है, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में फिर नेक्स्ट नेक्स्ट गिफ्ट की अनबॉक्सिंग होगी, ठीक है। ऐसे ही एवरी संडे हर स्टूडेंट जीतते जाएंगे, तो आप लोग ऐसे ही पार्टिसिपेट करिए, ठीक है। मेरा मेन ये है इनडायरेक्टली कि आप लोग पढ़ाई करें, आप लोग सिर्फ क्वेश्चन आंसर के लिए वीडियो ना देखें, डेली वर्कशीट को कंप्लीट करें अपनी, और आप वीडियो को पूरी देखें और अपने 10 फ्रेंड के साथ शेयर करें, ठीक है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।